बारिश हो तो चाट या फिर समोसा या कुछ चटपटा खाने का मन होता है तो आप ये मटर की चाट ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा लगता है। इस चाट को आप कुलचा के साथ भी सर्व कर सकते हैं, टिक्की बनाकर सर्व कर सकते हैं या फिर समोसा चाट भी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। बिना तेल का आप बनाइए और बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले चाहिए मटर। इसको पूरी रात के लिए भिगो कर रखना है अच्छे से ताकि ये फूल जाए। ग्रीन भी मिलता है और वाइट मटर भी मिलता है, तो आपके पास जो भी हो उससे आप ये बना सकते हैं। तो ये डेढ़ कप मटर है, इसको मैंने पूरी रात भिगो कर उसके बाद अच्छे से इसको धो लिया है दो तीन बार पानी डालकर, क्योंकि अगर आप अच्छे से नहीं धोएंगे तो इसमें से थोड़ा सा स्मेल आता है। तो इसको अच्छे से धोना है, उसके बाद कुकर में इसको डालेंगे। ये मटर बॉयल करने के बाद ना आप कोई भी चाट बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये, बहुत ही चटपटा लगता है, टैंगी फ्लेवर आता है, थोड़ा सा तीखा चटपटा। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मटर को डालेंगे कुकर में, उसके बाद बेसिक मसाला डालना है, हल्दी, नमक, कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं डालना होता है। इसमें मेन चटनी होता है जिसको आपको बनाना है, और इमली आपको ज़रूर चाहिए। तो बस नमक डाला मैंने, हल्दी डाला और उसके बाद डालेंगे इसमें पानी। डेढ़ कप मटर था तो उसके अकॉर्डिंग पानी आपको डालना है, थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए पानी। अब इसको मीडियम फ्लेम पर दो विसिल आने तक कुक करेंगे, उसके बाद फ्लेम को लो कर देंगे और आठ से दस मिनट तक अच्छे से इसको सीटी लगने देंगे। उसके बाद अब टिक्की बनाने के लिए मैंने बॉयल किया हुआ आलू ले लिया था, उसमें जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, जीरा पाउडर, भुना हुए जीरे का पाउडर है ये, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर कलर के लिए, फिर काला नमक और सफ़ेद नमक दोनों डाला है मैंने, हरी मिर्च और हरा धनिया। अब इसमें थोड़ा सा क्रंच आने के लिए मैंने पोहा को रोस्ट करके इसमें डाला है। आप चाहें तो कॉर्नफ्लावर या फिर ब्रेड क्रम्स भी डाल सकते हैं। अब उसको मिक्स कर देंगे अच्छे से और इसका एक टिक्की बना लेंगे। टिक्की थोड़ा सा बड़ा या मीडियम साइज़ का आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। और टिक्की को हम फ्राई बिल्कुल भी नहीं करेंगे, सैलो फ्राई करेंगे क्योंकि ये चाट बहुत ही हेल्दी होगा। देखिए अब तेल को गरम करेंगे, उसके बाद इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। इसमें जो मैंने पोहा रोस्ट करके डाला है ना, इससे ये बाहर का जो इसका लेयर है ना वो क्रिस्पी बनेगा। तो आप चाहें तो ब्रेड क्रम्स डाल सकते हैं, बट पोहा हेल्दी है तो आप पोहा ज़रूर एक बार डालकर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है और क्रिस्पी भी होता है। तो दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको सेक लेंगे।
देखिए बिल्कुल भी टूटेगा नहीं है और बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो बस कलर भी इसका चेंज हो गया है दूसरे तरफ़ से भी। अब इसको हम निकाल लेते हैं। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, अगर आपके पास बॉयल किया हुआ आलू है तो बहुत ही जल्दी बन जाएगा। देखिए दोनों तरफ़ से ये क्रिस्पी हो गया है, अब इसको निकाल लेते हैं। और मटर भी हमारा अच्छे से कुक हो गया है। तो जब मटर कुक हो जाए ना तो उसको सीटी उसका खुद से आपको निकलने देना है, नहीं आप अपने से मत निकालिए कभी भी, जिससे कि उसका कुकिंग प्रोसेस रुके नहीं और अच्छे से वो पके। अब मटर भी चेक कर लेते हैं। देखिए मटर अच्छे से बॉयल हो चुका है। अब इसको थोड़ा सा मैश कर लेते हैं, जिससे कि इसका जो ग्रेवी होगा ना वो थोड़ा सा ठीक बनेगा, क्योंकि इसमें बाकी कोई चीज़ मैंने नहीं डाला है, बस नमक और हल्दी है। तो हल्का सा हल्का हल्का इसको प्रेस करेंगे और इसको मैश करेंगे और थोड़ा सा गर्म पानी इसमें ऐड करेंगे कि थोड़ा सा पानी कम लग रहा है, क्योंकि चाट है तो उसमें जब भी हम tikki chaat बनाएंगे तो उसका जो छोला बनता है ना मटर का, वो थोड़ा सा ग्रेवी वाला होता है तो खाने में सही लगता है। तो पहले आप अच्छे से इसको मैश कर लीजिए, थोड़ा सा ऐसे ही छोड़ना है, थोड़ा सा मैश करना है। उसके बाद चाट बनाएंगे। आप इसको कुलचा के साथ भी सर्व कर सकते हैं, समोसा के साथ, या फिर tikki chaat भी बना सकते हैं, या फिर ऐसे भी प्याज टमाटर डालकर आप इसे खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो अगर आपको ऐसे खाना है तो उसके लिए मैं बता रही हूँ, एक बड़ा सा बोल लेंगे, उसके बाद जो हमने मटर बॉयल किया उसको डालेंगे। ऐसे भी ये बहुत टेस्टी लगेगा, आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बिना टिक्की बिना समोसे का भी। तो इसको डालेंगे, जितना भी आपको खाना हो उसके अकॉर्डिंग आप इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। उसके बाद इसमें डालेंगे इमली का पानी, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है तो इसको स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। भिगो कर मैंने रखा हुआ था गर्म पानी में, उसका पल्प निकाला और उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स कर दिया। फिर डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर और भुने हुए धनिया का पाउडर, दोनों को हल्का सा रोस्ट करके आप ग्राइंड कर लीजिए। थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा आमचूर पाउडर, फिर हरी वाली चटनी, इसमें चटनी बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इमली, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। फिर डालेंगे इसमें स्लाइस किया हुआ अनियन, प्याज, और उसके बाद आप चाहें तो प्याज बारीक कटा हुआ भी डाल सकते हैं, बट इस तरह से आप डालकर एक बार देखिएगा बहुत ही टेस्टी लगता है। उसके बाद बारीक कटा हुआ टमाटर, खूब सारा हरा धनिया।
अब ऊपर से आप हरी मिर्च अगर आपको पसंद है तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। फिर डालेंगे इसमें चाट मसाला। ये सारा मसाला डालने के बाद ना ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनता है। उसके बाद थोड़ा सा रेड चिली पाउडर। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको आप ऐसे भी सर्व करके किसी को भी खिला सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही चटपटा। इस पर कोई भी टिक्की या फिर समोसा की ज़रूरत नहीं है। ऐसे सर्व करने के लिए तो रेडी है, बट tikki chaat बनाना है तो उसके लिए फिर से किसी भी प्लेट में जिसमें आपको सर्व करना हो, पहले मटर डाल दीजिए, उसके ऊपर टिक्की रखिए, फिर ऊपर से थोड़ा सा और मटर डालेंगे, रगड़ा रगड़ा पैटीज है ये। उसके बाद भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे। भुने हुए जीरे का पाउडर से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। फिर डालेंगे इसके ऊपर ग्रीन चटनी और इमली वाली चटनी जो खट्टी मीठी होती है ना, उसको डालना है, क्योंकि हम ये tikki chaat बना रहे हैं तो इसमें ये इम्पोर्टेंट है। ऐसे सर्व करना हो तो उसमें इमली का पल्प ऐसे ही डालिए। अब डालेंगे इसके ऊपर रेड चिली पाउडर थोड़ा सा, फिर बारीक कटा हुआ प्याज। उसके बाद डालेंगे इस पर फ्रेश हरा धनिया। फिर ऊपर से थोड़ा सा चटनी दोनों डालेंगे, मीठी वाली भी और खट्टी वाली भी, तीखी वाली। और आप देख सकते हैं कितना जल्दी ये रेडी हो गया। उसके ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे चाट मसाला, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर, नींबू, हरी मिर्च और सेव भुजिया। साइड में एक टिक्की लगा दीजिए, बस देखिए रेडी है। आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, पसंद है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.